Welcome to Gopinath kitchen. आज हम palak ki sabji बनाएंगे। पालक को मैंने तीन बार धोकर अच्छे से साफ करके ले लिया है और बारीक काट के रख दिया है। एक कढ़ाई में चार चम्मच जितना मैं तेल ले लूँगी। आप चाहो तो थोड़ा कम भी ले सकते हो। तेल में मैंने राई ऐड कर दी है, जीरा ले लिया है और थोड़ी सी हींग ले ली है। इसमें मैं पालक ऐड कर दूंगी। वैसे तो palak ki sabji कई तरह से बनती है। पालक को पनीर के साथ बनाते हैं, मूंग दाल के साथ भी बनाते हैं, टमाटर के साथ भी बनाते हैं, ऐसे कई प्रकार से बनाते हैं, पर आज मैं बेसन के साथ बनाऊंगी। तो यहाँ सारी पालक ऐड करके अच्छे से चला लिया है। इसमें मैंने टेस्ट अनुसार नमक, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और मिर्च पाउडर लेकर फिर से मैं सारे मसाले को मैं मिक्स कर लूँगी। आप चाहो तो इस वक्त लहसुन की पेस्ट भी ऐड कर सकते हो। एक चम्मच जितनी चीनी ले ली है और एक ग्लास जितना मैं पानी भी ले लूँगी। तो आप चाहो तो पानी भी थोड़ा कम कर सकते हो। तो इसको मैं ऐसे ढक के सब्जी को पकने के लिए पाँच मिनट रख दूंगी। यहाँ हमारा पाँच मिनट हो गई है, तो अभी ठीक तरह से नहीं उबली तो मैं गैस की फ्लेम को हाई कर दूंगी। और मुझे मिर्च पाउडर भी थोड़ी कम लगी तो वो भी मैंने ऐड कर ली है। अब हम गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे ताकि जल्दी से हमारी सब्जी उबलने लगे। अब हमारी सब्जी उबलने लगी है, तो इस वक्त हम तीन चम्मच जितना बेसन लेकर हाथों से ऐसे स्प्रेड कर देंगे। आप चाहो तो थोड़ा और भी बेसन ले सकते हो, पर मैंने यहाँ तीन चम्मच जितना लिया है। इसको हम ढक के गैस की फ्लेम को लो करके पाँच मिनट और पकाएंगे। पाँच मिनट हो गई है हमारी, और यहाँ हम चम्मच से सब्जी को ऐसे चलाएंगे और कहीं हमारी बेसन की जो गुठलियाँ हुई है उनको हम प्रेस करके तोड़ देंगे।
और चम्मच से हम ऐसे चलाएंगे ताकि छोटी-छोटी गुठलियाँ हो वो भी टूट जाए। ये सब्जी बहुत जल्द बन जाती है। तो यहाँ मैं ढक के गैस की फ्लेम को बंद कर दूंगी और पाँच मिनट रख के बाद में सर्व करूंगी। तो ये हमारे पाँच मिनट हो गए। अब मैंने एक प्लेट लेकर उसमें सब्जी को सर्व कर दिया है। तो ये सब्जी हमारी बनके तैयार हो गई है। ये रोटी या पराठे के साथ बहुत अच्छी लगती है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए।